नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लासेस में। तो बच्चों, जो आज हम करने जा रहे हैं वो आपके सामने बिल्कुल स्क्रीन पे, that is miscellaneous of chapter number 2, और इस वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 टू 7। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत important. Find the value of cos inverse this. Okay, इसकी वैल्यू निकालनी है बच्चों। तो देखो, पिछली वीडियोस अगर आपने देखी है तो मैंने बता रखा है कैसे वैल्यूज निकलती है, और आइए स्टार्ट करते हैं इसको भी। तो यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू नहीं निकलेगी, इसका रीज़न ये है कि बिकॉज ये जो 13 पाई बाई सिक्स है इसे हमें चेंज करना होगा क्वाड्रेंट के हिसाब से। तो क्या करेंगे, कॉस इनवर्स को कॉस इनवर्स लिखेंगे और कॉस 13 पाई बाई सिक्स को लिख सकते हैं cos 2 pi plus pi by six. क्यों लिखा ऐसा? बिकॉज देखो 2 पाई ये होता है, 2 पाई प्लस थीटा यानी कि पहला क्वाड्रेंट फिर से, और पहले क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू पॉजिटिव होती है, तो कॉस 2 पाई बाई सिक्स का मतलब है पहले क्वाड्रेंट, और कॉस 360 प्लस थीटा होता है कॉस थीटा, और थीटा है मेरा पाई बाई सिक्स। यहाँ से कॉस इनवर्स आप देखेंगे तो कैंसिल हो गया, ये कैंसिल होगा तो बच जाएगा पाई बाई सिक्स, और पाई बाई सिक्स कॉस की रेंज में आता है। किस रेंज में आता है? तो जो इसका रेंज होता है दैट इज 0 से लेकर पाई, इस बीच में बिलोंग करता है। तो दैट्स वाई कॉस इनवर्स इसकी वैल्यू हो गई पाई बाई सिक्स। हमें इस, इसकी रेंज में लेकर आना होता है और इसके रेंज में अब वैल्यू आ चुकी है, ये वैल्यू इस रेंज से बाहर है, दैट्स वाई इसको हमने चेंज किया, थोड़ा सा मॉडिफाई किया। चलिए आगे, find the value of tan inverse tan seven pi by six. Second question देखते हैं। तो इसे भी चेंज करना पड़ेगा बिकॉज ये भी इसके रेंज में नहीं आता। तो इसको हम लिख देंगे टेन इनवर्स और tan pi plus pi by six. देखो six pi plus pi LCM लेंगे तो six pi plus pi seven pi upon में सिक्स आएगा। ओके भाई, थोड़ा सा मॉडिफाई और करते हैं। तो टेन इनवर्स और टेन वन एटी प्लस थीटा यानी कि टेन थीटा वन एटी प्लस यानी कि ये क्वाड्रेंट इसमें टेन ही होता है, तो हो जाएगा टेन थीटा, थीटा है pi by six, tan inverse है टेन, देखो कैंसिल, बच गया पाई बाई सिक्स, आंसर आ गया इसका। गॉट इट, समझ आ गया। चले आगे। ओके बच्चे, क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है prove that 2 sine inverse this equal to this. अब यहाँ पे चीज़ों को थोड़ा सा हम मॉडिफाई करना सीखेंगे कि कैसे चेंज होता है। तो सबसे पहली बात देखो, साइन इनवर्स है ना बच्चे, तो साइन को हमें टेन में लाना है, तो साइन से टेन में जाने का एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला होता है कुछ ऐसा, दैट इज साइन इनवर्स अगर है ए अपॉन बी तो हम उसको लिख सकते हैं टेन इनवर्स ए अपॉन में under root B square minus A square. Okay, और ए और बी यहाँ से मिल जाएगा हमें। इस फॉर्मूले को कुछ यहाँ यूज करेंगे। टू को टू ही रहन दो, देखो ध्यान से, टू को टू ही रहन दो, और साइन इनवर्स की जगह आप लिख सकते हैं टेन इनवर्स। कहाँ हम मॉडिफाई करें तो L H S, tan inverse, okay. और ए, ए है मेरा, देखो ये ए है, ये बी है, ए है मेरा three upon under root B square यानी कि फाइव का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर यानी कि थ्री स्क्वायर। क्या हो जाएगा, तो टू तो टू ही रह गया, टेन इनवर्स थ्री अपॉन में अंडर रूट ट्वेंटी फाइव और माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन। तो आ गया यहाँ से two tan inverse three upon में ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन कितना होता है, सिक्सटीन। देखो थ्री ऐसी रह गया, सिक्सटीन का रूट हो गया फोर। ओके, तो two tan inverse three by four आ गया। अब हमें लेकिन क्या लाना है, हमें लाना है ट्वेंटी फोर बाई सेवन, और यहाँ पे टू भी नहीं है, तो two tan inverse A upon B का फॉर्मूला होता है two tan inverse A by B का फॉर्मूला होता है टू, ऐसा मतलब टू टेन इनवर्स, और अगर है थीटा यानी कि x, two tan inverse x, इसका फॉर्मूला होता है टू एक्स अपॉन में वन माइनस एक्स का स्क्वायर। इस पूरे को हमने एक्स मान लिया, इस पूरे को हमने एक्स मान लिया, ये फॉर्मूला होता है। तो देखो क्या हो जाएगा formula, that is sorry tan inverse होता है, tan inverse two x upon में, तो यहाँ पे देखो टेन इनवर्स टू एक्स है मेरा थ्री बाई फोर अपॉन में one minus three by four का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर। थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, थोड़ा सा इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, देखिए क्या आएगा। तो आ जाएगा टू से टू कैंसिल, तो टेन इनवर्स थ्री अपॉन में टू अपॉन में वन माइनस थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन, फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन, तो आएगा टेन इनवर्स थ्री अपॉन में टू, और ये देखो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन माइनस नाइन अपॉन में सिक्सटीन, तो बचा tan inverse three by two, सबसे नीचे वाला जाता है सबसे ऊपर, पता है आपको, और sixteen minus nine that is seven, नीचे आ गया टू एट जा सिक्सटीन, तो आ गया टेन इनवर्स एट थ्री जा ट्वेंटी फोर अपॉन में सेवन। और शायद यही हमें प्रूव भी करना था बच्चे, इसमें कोई आपको डाउट होनी नहीं चाहिए। देखो tan inverse twenty four by seven, tan inverse twenty four by seven which is equal to R H S. खत्म, समझ आया आपको? चलें आगे। हेलो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखो, अब फोर्थ आपके सामने है, दैट इज प्रूव करना है कि ये प्लस ये इसके इक्वल होगा। तो इसको करने के कई तरीके हैं कि साइन इनवर्स दे रखा है तो इसको टेन में चेंज कर लो। कैसे? तो भाई देखो साइन क्या दे रखा है, साइन का फॉर्मूला अगर याद करो आप तो साइन का एक फॉर्मूला होता था कि साइन थीटा होता है पी अपॉन एच, और यहाँ पे जो दे रखा है दैट इज ये पी हो गया, एच हो गया, यहाँ से बी निकाल लेंगे और तो ये हो जाएगा फिर टेन इनवर्स और ये आ जाएगा पी अपॉन बी आ जाएगा। फिर इससे भी हम क्या करेंगे, पाइथागोरस लगाकर यहाँ से भी बी निकाल लेंगे तो tan inverse plus tan inverse बन जाएगा। तो tan inverse A plus tan inverse B का फॉर्मूला होता है, उसको लगाएंगे तो ये आ जाएगा। दूसरा तरीका बहुत ही सिंपल, वो तरीका ये है कि हम डायरेक्ट एक फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, लंबे तरीके से जाने से बच सकते हैं कि sine inverse A plus sine inverse B का एक फॉर्मूला होता है sine inverse A under root one minus B square plus B under root one minus A square. ये फॉर्मूला आप नोट कर लें, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले से डायरेक्ट आप कर सकते हो। तो देखो हम क्या यूज करने जा रहे हैं, एल एच एस उठाया और एल एच एस में ये फॉर्मूला लगा दे रहे हैं, ठीक है। तो एल एच एस में जब ये फॉर्मूला लगाएंगे तो देखो क्या आएगा answer, sine inverse okay A, A क्या है मेरा, ये पूरा का पूरा that is eight upon seventeen under root one minus B square, यानी कि बी है मेरा ये, प्लस बी, बी है मेरा ये under root one minus A square, ये है मेरा एट अपॉन सेवनटीन का स्क्वायर। कोई डाउट नहीं यहाँ तक, चलिए आगे। अब देखो बच गया sine inverse eight upon seventeen under root one minus three का स्क्वायर हो गया नाइन, फाइव का स्क्वायर होगा twenty five plus three upon five under root one minus eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर, सेवन का स्क्वायर होता है टू एटी नाइन। देखो क्या होगा, sine inverse eight upon seventeen तो है ही, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन तो sixteen upon twenty five plus three upon five, two eighty nine minus sixty four means two two five और अपॉन में टू एटी नाइन, इतना आ गया, कोई डाउट नहीं यहाँ पे कुछ भी। चलें आगे, ओके। तो देखो क्या आएगा, sine inverse eight upon seventeen, इसको सॉल्व करो तो आ गया फोर और इसका रूट होता है फाइव, ये हो गया थ्री बाई फाइव, ये होता है फिफ्टीन का रूट और ये होता है सेवनटीन का, चलो इतना आ गया। इसको लिख सकते हैं साइन इनवर्स एट फोर जा देखो दैट इज थर्टी टू, ये आ गया एटी फाइव प्लस फिफ्टीन थ्री जा that is forty five, seventeen five जा दैट इज एटी फाइव। इसको थोड़ा सा एलसीएम लेकर और मॉडिफाई किया जा सकता है, दैट इज साइन इनवर्स एलसीएम लेंगे अगर तो 85 का एलसीएम 85 ही आएगा और ये ऊपर प्लस हो जाएगा बिकॉज दोनों के नीचे डेनोमिनेटर सेम था। यहाँ तो कोई परेशानी नहीं होगी आपको, आई होप सब क्लियर है।
देखो इसको प्लस करो तो आ जाएगा फाइव और टू सेवन, फोर और थ्री सेवन अपॉन में एटी फाइव, साइन इनवर्स ये आ गया। ओके, अब sine inverse A upon B आ गया। इसको अगर मैं कंपेयर करूं तो देयरफॉर पी कितना है मेरा 77 और एच है मेरा 85, बिकॉज साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन एच। कंपेयर कर लिया हमने, तो यहाँ से हम बी की वैल्यू निकाल सकते हैं, because by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem क्या होता है, बी स्क्वायर इक्वल टू होता है H square minus of P square. Okay, H है मेरा देखो कितना 85, इसका स्क्वायर माइनस पी यानी कि 77 का स्क्वायर। गॉट इट, यहाँ पे कोई परेशानी नहीं होगी आपको। मीन्स 85 का स्क्वायर, तो 85 का स्क्वायर होता है 7225 माइनस 77, तो 77 का स्क्वायर होता है 5929। ओके, दोनों को माइनस करते हैं तो माइनस करने पे कितना आ रहा है आपका, दैट इज 1296, ये आ गया। स्क्वायर हटेगा तो दूसरी साइड जाएगा रूट में, तो भाई ये किसका स्क्वायर रूट होता है निकाल कर देखो, ये होता है 36 का। गॉट इट। तो ये आ चुका है हमारे पास बी की वैल्यू। हमें जो प्रूफ करना था, अगर आप उसकी तरफ ध्यान दो जरा, तो प्रूफ करना है क्या, टेन इनवर्स। तो भाई टेन, यहाँ से टेन थीटा निकाल लेते हैं, तो टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन बी। तो टेन इनवर्स पी, पी मेरे सामने देखो क्या था 77 अपॉन बी, बी क्या निकाला 36, ठीक है, और which is equal to R H S. यही प्रूव करना था हमें। तो हमने क्या किया, एल एच एस को सॉल्व किया फॉर्मूला लगाकर, साइन के टर्म्स में आ गया, उसको थोड़ा सा और मॉडिफाई किया, पी और एच वहाँ से बी निकाला, तो यहाँ से टेन थीटा का फॉर्मूला आ गया। तो ये काम पहले भी कर सकते थे, पहले ही हम साइन को चेंज कर लेते टेन में इसी तरीके से, और उसके बाद tan inverse A plus tan inverse B का फॉर्मूला लगा देते और वहाँ से ये आ जाता, या फिर पहले ये फॉर्मूला बाद में ये, दोनों ही सही है, जो आपको सही लगे। देखते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने है और इसमें जो प्रूफ करना है that is cos inverse of this. तो इसके लिए फॉर्मूला अभी आपको बताया मैंने, जैसे पिछले क्वेश्चन में किसके रिस्पेक्ट में, टेन के रिस्पेक्ट में और साइन के रिस्पेक्ट में, तो इसी तरीके से हम कॉस के रिस्पेक्ट में भी एक फॉर्मूला लगा सकते हैं, दैट इज कॉस इनवर्स ऑफ, अगर आपको दिख रहा है A plus cos inverse of B, तो होता है cos inverse A B minus under root this minus, और इंटू में अंडर रूट दिस। तो चलिए इसका यूज करते हैं जरा, cos inverse A plus cos inverse B. Okay, तो फॉर्मूला लगा दो एल एच एस में, कॉस इनवर्स देखो क्या होता है ए बी, तो ए है मेरा ये, बी है मेरा ये, फिर minus under root one minus a square, one minus a है मेरा फोर बाई फाइव और इसका square, multiply under root one minus b square, b है मेरा ट्वेल्व बाई थर्टीन और इसका स्क्वायर। कोई परेशानी नहीं, चलो भाई सॉल्व करते हैं जरा। तो कॉस इनवर्स देखो ट्वेल्व फोर का कितना आएगा फोर्टी एट, थर्टीन फाइव जा sixty five, minus under root one minus sixteen upon twenty five, multiply one minus twelve का होता है वन फोर्टी फोर, थर्टीन का होता है वन सिक्सटी नाइन। ओके, तो cos inverse forty eight upon sixty five आ गया, माइनस, या थोड़ा सा और सॉल्व करो तो कितना होगा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन यानी कि nine upon twenty five, multiply one sixty nine minus forty four यानी कि twenty five upon one sixty nine. ये भी आपके सामने आ चुका है। आगे देखते हैं, cos inverse forty eight upon sixty five minus nine होता है थ्री का स्क्वायर रूट, ट्वेंटी फाइव होता है फाइव का, ये भी फाइव और ये थर्टीन। ओके, मैं कैंसिल नहीं कर रहा हूँ बिकॉज थोड़ा सा यहाँ पे एलसीएम लेने में ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो आ गया कॉस इनवर्स फोर्टी एट, देखो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फाइव तो एलसीएम आ गया, सिक्सटी फाइव से सिक्सटी फाइव गया तो फोर्टी एट, सिक्सटी फाइव आई थर्टीन फाइव जा, तो देयरफॉर थ्री फाइव जा ऊपर फिफ्टीन। सॉल्व करो तो आएगा कॉस इनवर्स फोर्टी एट में से फिफ्टीन गए तो होता है थर्टी थ्री अपॉन में सिक्सटी फाइव। समझ आया? और यही प्रूव करना था हमें, prove which is equal to R H S. कुछ करना ही नहीं रह गया, खत्म हो गया, दैट्स इट। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं अब आगे, that is cos inverse twelve upon thirteen plus sine inverse this. Okay भाई, दे रखा है सामने आपको, अब आप बताएंगे कैसे होगा। कोई भी अगर आप सोच पा रहे हैं थोड़ा बहुत भी तो आप मुझे एक हिंट दो कैसे ये सॉल्व होना चाहिए। कॉस और साइन है, दोनों को साइन में लाना है, तो वाई नॉट पहले कॉस से साइन चेंज कर दिया जाए, अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो देखो जरा, इस कॉस इनवर्स जो दे रखा है एल एच एस में ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, इसको मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो भाई यहाँ से, ठीक है, विच इज इक्वल टू होगा किसके, cos inverse of b by h होगा, बिकॉज कॉस थीटा होता है बी अपॉन में एच, तो इनवर्स भी वही होगा। तो देखो बी आ गया ट्वेल्व, एच आ गया थर्टीन, तो यहाँ से क्या पी नहीं निकल सकता? पी स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होगा, under root h square minus b square, Pythagoras theorem. H है मेरा थर्टीन जिसका स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन, बी है मेरा ट्वेल्व जिसका स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, तो ये आ गया कितना ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से पी मिल गया मेरा फाइव।
P की वैल्यू फाइव आ चुकी है। जब P आ गया बच्चे तो अगर एक साइन है तो क्या दूसरे को भी साइन कर सकते हैं? कर सकते हैं? ओके, क्यों किया? Because sine inverse A plus sine inverse B का फॉर्मूला होता है साइन इनवर्स के रिस्पेक्ट में, जैसा कि अभी देखा था क्वेश्चन नंबर थर्ड फोर्थ में। तो भाई देखो यहाँ पे P आ गया तो देयरफॉर साइन इनवर्स हो जाएगा यहाँ से कितना, तो P upon H, P है मेरा फाइव, H है मेरा थर्टीन, तो देयरफॉर जो एल एच एस है वो बन चुका है sine inverse five upon thirteen, क्योंकि इसको हमने साइन इनवर्स के रिस्पेक्ट में चेंज किया, और दूसरा बन चुका है जो ये था वो तो अपनी जगह पे, that is sine inverse three upon five. इसमें कोई दो राय नहीं, कोई टेंशन नहीं। चलें आगे जरा। अब अगला स्टेप जो हमारे लिए है, जो हमें करना है, वो बात देखते हैं कैसे होगा। सामने आपके फॉर्मूला है sine inverse A plus sine inverse B, इसके इक्वल होता है, तो कुछ वही फॉर्मूला लगाने जा रहे हैं। फॉर्मूला आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, आप लिख देना, मैंने ऑलरेडी लिख रखा है। साइन इनवर्स ए, ए है मेरा five upon thirteen, under root one minus B square, B है मेरा थ्री बाई फाइव और इसका square, plus B under root one minus A, A है मेरा फाइव अपॉन थर्टीन और इसका स्क्वायर। गॉट इट? ये फॉर्मूला यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, लिख देना। उसके बाद देखो जरा क्या बनेगा, तो sine inverse five upon thirteen और ये बन चुका है अब under root one minus three three ज़ा नाइन, फाइव फाइव ज़ा twenty five, plus three by five, one minus five का स्क्वायर हो गया देखो ट्वेंटी फाइव, थर्टीन हो गया वन सिक्सटी नाइन। कोई परेशानी यहाँ तक कुछ भी है तो बताओ, नहीं है तो चले आगे। तो sine inverse five upon thirteen, LCM लेते हैं ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन यानी कि sixteen upon twenty five plus three by five पहले से, one sixty nine minus twenty five that is one forty four upon one sixty nine. कोई परेशानी नहीं, बच गया sine inverse five upon thirteen और सिक्सटीन का रूट होता है फोर, ट्वेंटी फाइव का फाइव, ये थ्री बाई फाइव पहले से है, ये होता है ट्वेल्व का स्क्वायर रूट, ये होता है थर्टीन का स्क्वायर रूट, खत्म। और आगे चलते हैं जरा, sine inverse okay five four ज़ा ट्वेंटी, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव प्लस ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव। तो साइन इनवर्स एलसीएम लेंगे तो भाई नीचे सिक्सटी फाइव बिकॉज सब कुछ सेम है तो डायरेक्ट ऊपर ऐड हो जाएगा सिक्स टू और थ्री फाइव। तो आ गया मेरा sine inverse fifty six upon sixty five. और सर यही प्रूव भी करना था मेरे बच्चे, देखो तो ये किसके इक्वल आ गया, आर एच एस। कोई परेशानी यहाँ तक समझ आ रहा है आपको? चलें आगे। सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है प्रूव करो कि टेन इनवर्स दिस इक्वल होगा sine inverse plus cos inverse को। इस केस में एक बात याद रखो बच्चे, यहाँ से यहाँ जाना मुश्किल है बिकॉज एक से दो में जाना है, बट इस टर्म से इस टर्म में आसानी से आया जा सकता है। दैट्स वाई मैं ले रहा हूँ आर एच एस पहले। तो आर एच एस लिया हमने, that is sine inverse cos inverse ले लिया। साइन इनवर्स को टेन में चेंज करने का फॉर्मूला होता है टेन इनवर्स ए अपॉन में under root B square minus A square, because sine inverse A upon B होता है tan inverse A upon this. Cos inverse को अगर मैं टेन में चेंज करूं तो उसका फॉर्मूला होता है tan inverse under root B square minus A square upon में, इसी को उल्टा कर दो तो ये फॉर्मूला होता है बेसिकली साइन को टेन में और कॉस को टेन में चेंज करने का। तो हमने वही किया। तो जब इसको हम टेन में चेंज करेंगे तो फॉर्मूला कुछ बनेगा टेन इनवर्स ए, ए है मेरा five, under root B square, B है मेरा थर्टीन उसका स्क्वायर माइनस ए, ए है मेरा फाइव, फाइव का square. Same here tan inverse पहले बी, बी है फाइव उसका square twenty five minus A square, A है मेरा थ्री उसका स्क्वायर अपॉन में ए, ए है मेरा थ्री, कर दिया हमने। ओके, और चेंज करो तो टेन इनवर्स फाइव ये हो जाएगा सॉल्व करने पे one forty four, tan inverse इसको सॉल्व करने पे सिक्सटीन, ये आ गया थ्री, रूट से बाहर आएगा तो ट्वेल्व, ये रूट से बाहर आया तो four. Tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला होता है tan inverse x plus y upon में वन माइनस एक्स वाई। तो वही फॉर्मूला यहाँ पे हमने यूज कर दिया। तो देखो एक्स प्लस वाई माइनस देखो one minus x y, x y रख दी वैल्यू हमने। अब इसको एलसीएम लेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई, ये यहाँ ये यहाँ, देखो क्या होगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट और ये आ गया ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स नीचे। फिर ये भी ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, वन से मल्टीप्लाई हुआ और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और अपॉन में thirty six as it is. इसको प्लस करो सिक्सटी थ्री अपॉन थर्टी सिक्स, सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर, माइनस करने पे आ गया सिक्सटीन, थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स कैंसिल, तो आ गया sixty three upon sixteen tan inverse, और यही प्रूव करना था। तो ये इक्वल हो गया एल एच एस के, बिकॉज हमने आर एच एस को सॉल्व किया, तो क्वेश्चन हो गया यहीं पे खत्म। तो इस वीडियो में हमें देखना था क्वेश्चन नंबर कहाँ तक, सेवेंथ तक, और हम यहीं पे एंड करते हैं बिकॉज वीडियो ज़्यादा लंबी और आप बोर होने लगेंगे, दैट्स वाई फिनिश अप करते हैं। उसके अलावा अगर आपको कोई परेशानी है तो आप मुझसे इस नंबर पे या इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं हमसे लाइव सेशन पूरी की पूरी Class-12th की मैथ्स वीडियो की। ओके, और उसमें आपको मिलेगा live recorded videos, assignment, notes, test, doubt session, everything. तो देर किस बात की, ज्वाइन करें और अपना पूरा सब्सक्रिप्शन लें और हमसे जुड़ें पूरी वीडियो के साथ। Thank you so much for watching this.